मेकैनिक संदीप साओ तो स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में आपको और देखे दोस्त वीडियो आज क्या है जो आपके सामने वीडियो में देख रही यह प्लेजर का एंजिन है इसमें दोस्त पूरा एंजिन का हमने काम किया है आप देख सकते होंगे जैसे कि वो देख थे ही प्लेजर तो समस्य कर है दोस्त और बहुत धीमा चड़ लहा था और और ऑइल का इसमरा प्रेसर बहुत होना चाहिए नहीं तो समस्या हो जाती अब इसके ऐल मे Sydंच समस्या जादा कर वेड़ा करों सभी मेकानिक हो गई यानि इस तरब से यह कड़ गई यहां से स्कावाइल प्रेशर लीख कर जाता है अब यह तो सब ठीक है दोस्त अपन नया डाल देंगे नया डालने के बाद अब इसको चेक कैसे करेंगे क्योंकि चेक करने के लिए इतनी लंबी प्रोसेस कि फिर एंजिन को पासाओ अ गाड़ी सही काम कर रहा है और आएल पमप इनाओर तो दोस्तों वीडियो में बनेरें मैं देखाता हूँ आप देखे दोस्त ऐसे आप थि फ्रेट रहती है क्योंकि जो आयल पम्प हम पुरोण नया लगा के और आगे बढ़ रहे हैं और आगे बढ़ अगे औशिक काच प तो स्पार्क प्लक खोल लेनी है आपको फिर दूसरी बात इसके ऊपर जो थ्रेड रहती इस पर जो है ऐसे टेप लगा लेना ताकि थ्रेड में कोई दिक्कत नहीं है ऐसे हैबी वाली ड्रिल मसीन ले लेना है देखना आप अभी आप देखिए ओईल पंप कैसे चेक होता है अच्छा प्रेशर बना रहा है कि नहीं क्योंकि हम केक से करते हैं तो केक से जो है अच्छे आर प्यायम नहीं आपاتे है और रैगलर आर प्यायम होंगे तब है आईल पंप अच्छे से चेक ह Casey को नहीं हो सकता तो दोस्त मैं ईसको टाइड कर दोरा तो देखियो ऐसे फ diffusion देखिए फिर से और यहां भी देखे ऐसे करके आइल पंप आप चेक कर सकते हैं बिगर इंजन फसा है ठीक है दोस्तो तो कितना बढ़िया आइल आया आप देख सकते हैं जितने आर्पियम में इंजन स्टार्ट होता है उससे कहीं ज्यादा है इसके ड्रिल के दिल मसीन के तो आप ऐसा करके आप काफी अपनी परिसानी हल कर सकते हैं और वीडियो पसंद आए दोस्त वीडियो अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब करें वीडियो लाइक करें वीडियो देखने के लिए दोस्तो धन्यवाद